Hello जी, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel good medical tips में। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ kasmadhu syrup. ये कासमधु 100% हर्बल सिरप है, अल्कोहल रहित है और खांसी की तुरंत राहत दिलाने वाली एक असरकारक दवाई है। आज की अपनी वीडियो में इस kasmadhu syrup के बारे में पूरी जानकारी, जैसे इस सिरप की MRP कितनी है, इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियाँ डाली गई हैं, इसके क्या-क्या यूजेस यानी कि उपयोग हैं, इस सिरप को कैसे और कितनी मात्रा में सेवन करना है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इस सिरप के साथ क्या परहेज लेने हैं और लास्ट में कुछ सावधानियों के बारे में बताऊंगा, जैसे गर्भवती महिलाओं को इस सिरप को दे सकते हैं क्या नहीं, एक साल से कम उम्र के बच्चे को भी इस सिरप को दिया जा सकता है क्या नहीं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे हमारी आने वाली सारी नई वीडियो सीधे आप तक पहुंच सकें। आइए अब जानते हैं इस kasmadhu syrup के बारे में। ये kasmadhu syrup तुलिसन फार्मा का ब्रांड है। ये मेरे पास 100 एम एल की पैकेजिंग में है, जिसकी MRP नब्बे रुपये है। इसमें यष्टि मधु, वासा, वनस्पा, नागरमोथा, पीपली, सौंफ, कायफल, काकड़ा सिंघी, पान के पत्ते, कपूर, तुलसी सत्व, बेर और शुगर आदि डाले गए हैं। आप जानते हैं इसके यूज़ यानी कि उपयोग के बारे में। ये सिरप सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, नज़ला, जुकाम, गले में दर्द, खराश आदि में बहुत उपयोगी है। इस सिरप को लेने से आलस और नींद जैसी कोई परेशानी भी नहीं होती है। अब जानते हैं इस सिरप की डोज यानी कि सेवन विधि के बारे में। इस सिरप को तीन साल से लेकर छः साल तक के बच्चों को ढाई एम एल दिन में तीन बार, छः साल से लेकर बारह साल तक के बच्चे को पाँच एम एल दिन में तीन बार और बारह साल से ऊपर के बच्चों को दस एम एल दिन में तीन बार खाना खाने के बाद देना है। दवाई खाली पेट नहीं लेनी है और दवाई को सही मात्रा में नाप कर लें। ऐसे प्लास्टिक के ढक्कन से ले सकते हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप किसी भी केमिस्ट शॉप से ले सकते हैं जिससे आपने kasmadhu syrup परचेज़ किया है। इसमें ढाई एम एल, पाँच एम एल, दस एम एल की मात्रा को सही से दिया जा सकता है। इस सिरप को हल्के गर्म पानी के साथ उपयोग करें। गर्म पानी के साथ और भी अच्छा काम करता है। गर्म पानी और सिरप को बराबर मात्रा में किसी भी कप या कटोरी जैसे बर्तन में ले लें और दस एम एल दवाई के साथ दस एम एल गर्म पानी, पाँच एम एल दवाई के साथ पाँच एम एल गर्म पानी, ढाई एम एल दवाई के साथ ढाई एम एल गर्म पानी मिलाकर उपयोग करें। इस सिरप का कोई नुकसान नहीं है क्योंकि ये पूर्ण आयुर्वेदिक सिरप है। अब बात करते हैं kasmadhu syrup के साथ परहेज़ की। आपको ठंडा कुछ भी नहीं लेना है। फ्रिज का पानी, शिकंजी, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक कुछ भी ठंडा नहीं लेना है। तला हुआ, तेज़ मिर्च मसाले और बाहर का खाना जैसे चाउमीन, बर्गर, भटूरे, पूरी, जो भी फास्ट फूड में आता है वो सब नहीं खाना है। अब जानते हैं kasmadhu syrup के साथ क्या सावधानियां रखनी है। kasmadhu syrup को एक साल से कम उम्र के बच्चों को उपयोग नहीं कराना है या फिर अपने डॉक्टर की सलाह से उपयोग कराएं। kasmadhu syrup को डायबिटिक पेशेंट को यूज़ ना करने दें क्योंकि इसमें शुगर डाली गई है। इस सिरप को गर्भवती महिलाओं को भी उपयोग नहीं करना है क्योंकि इस सिरप में कुछ जड़ी बूटियां गर्म तासीर की डाली गई हैं जिससे मिसकैरेज होने का खतरा हो सकता है। इसलिए आप इस सिरप को यूज़ ना करें और अगर यूज़ करें तो अपने डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर भी अपने सवाल पूछ सकते हैं या फिर आप अपने सवाल इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम और व्हाट्सअप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें जिन लोगों को इस वीडियो की ज़रूरत है, और कमेंट में बताएं वीडियो कैसी लगी। अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी एक और नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए good bye and good night.